वोट डालने जाने के लिए भी टांगे नहीं रहने दूंगी टांगे तोड़ दूंगी मेरे पैसे लोहे के पैसे नहीं है इतनी आसानी से नहीं पचाने दूंगी जी आपको बता दे प्रदेश से लेकर तहसील तक राजनीती में भाश्पा का इस्तर गिरता जा रहा है एहनकारी दीदी के दो वीडियो आए सामने आम अर्यादित भासा में बात करती दिखी पुरविधायक ममता मीना चीख चीख कर कह रही है मेरे पैसे लोहे के पैसे नहीं है इतनी असानी से पचाने नहीं दूंगी पास लाग रुपे में हुई थी डिल धाई लाग दे कर वापस लेने जनपस अदसे के घर पहुच कर परिवार को धंकाया जिहां को बता दे जनतों निताओं के सामने भला बनने वाली दीदी का खरीद फरोग्त करते हुए वीडियो आया सामने प्रदेश की राजनीती के साथ साथ इंदी रोट जिले की राजनीती में भी भूचाल मचा हुआ है पंचायत और नगर निकाय चुनाव संपन होने के बाद अब जनता के द्वारा चुने हुए पती नीदियों की जो खरीद फरोग्त हुई है उसकी वीडियो सामने आने लगे हैं जिसमें भाज़पा की गंदी राजनीती के चलते स्थाने निताओं का इस तर तक इतना गिर्टा जा रहा है कि पढ़े लिखे नेता और जन्पती नीदि तक अब शब्दों और आमर्द्यादित भासा पर उतर आई हैं शायर जी कभी ऐसा आपको देखने और सुनने को मिला होगा जो वर्तमान राजनीती में देखने को मिल रहा है जिसमें महिना जन्पती नीदी भी कहीं से पीछे नहीं है दरासल ऐसा ही एक मामला चांचोड़ा जन्पत का स्तामने आया जिसमें पूरो जिला पंचयत अद्च और चांचोड़ा से पूरो लिधायक रह चुकी वर्तमान जिला पंचयत सदसे स्रीमती मंता मीना इक चैन पसदसे के घर पहुच कर खरीद परोक्त को लेकर एंकार मै दबंगई से पेशा रही है जिनके वीडियो किसी तरह मीडिया कर्मियों के हाथ लग गए तो उन्होंने इसकी सच्चाई जानने की कोशिश उनके रिटर आई पी एस पर टी आर एस मीरा से की तो उन्होंने खुद या बात कबूल करते हुए कहा कि हां दुनों तरफ से ले लिये थे ना उसने अब गलत है तो छाप देना जो भी छापना है वो छाप देना मैलापुरुस के साथ ही बच्चों के सामने बैट कर उन्हें धमकाते हुए लोग लडाई पर उतर आई हैं इसे स्पस्ट होता है कि वे अपने आपको बेदाग छवी कहलाने वाली नीता किस हद तक गिर चुकी है यह सच्चाए उनकी खटिया पर बैट कर बनी वीडियो बया कर रही है जिहां आपको बता दें उन्होंने साथ सब्दों में ये कहा कि मुझे नहीं चाहिए कोई वोट पैसे दो नहीं तो घर ग्रिस्ती बता दो एक दो मिनट की बनी वीडियो में उन्होंने कहा कि मैं तुमसे दो उन्हें पैसे लेने आई हूँ और आज मैं ले के जाऊंगी, नहीं दे पार है वो तो फिर क्या, घर ग्रस्ती दे दो, वो चाहिए ही नहीं मुझे, अब तो मेरे पास लोटार दो अपने घर बेचो या घर ग्रस्ती का समान बेचो, मुझे इससे कोई मतलब नहीं ऐसे कित में आम अर्यादित सब्तों का उपियोग उढ़ों ने किया, जो उढ़ी नहीं करना चाहिए, आप इस वीडियो में देख सकते हैं विरो रिपोर्ट आईपिये के जले बनाव देवन मुझे सकोई लेन देवने। क्योंकि नानी-नानी केके का जी सूकस हो और उसने जाए साथ में जरासिक चिंदी काई मलगी गलेरी चिंदी मिल जहीं कहीं बजार लगागे जारी बेटकी जलेरी के नहीं गलेरी रासिक चिंदी मलगी बढ़ार बना कितना चाहिए रुपय आज बता दे तुम धिकार साले कितने चाहिए रुपय अभी अलग ठूक के जाओ कुपई साफ है और वोट फर भी नहीं चाहिए वो में बाद कितना रुपय चीज होती है रुपय उतनी बड़ी चीज नहीं होती है रुपय बोज में चीज होती है बात करने के बात बदल गया है तो सर थोड़ा सा बात करना था उस चक्र में बताओ मैं ही बता दूंगा ना बता बताओ जी तो वो वीडियो आयते सार उसमें जंद पर चुनाव को लेके वो खरीदने का वो है डाई लाग रुपय का ऐसा बात आ रही है उसमें अरे वो तो ग्यारा बारे लाग में फिट गया दवास है हमारा आजमी ता पार्टी का उस फॉलकार गला है नहीं तो उसमें मम्तेजीदी ये बोलना ही ना मेरी पांच लाज की बात हुई थी और दो लाग में दे चुकी हूं पचास अजार फिर दे चुकी हूं हमाँ वह दोनों तरफ चले लिए तो नहीं दोनों तरफ चले ये तो गलत था ना शुम आर तो गलत चाप देना यार तिरह कुछ चापना आप पृट है जो भी चापना चाप देना कोई बात में पृट है कि अ